टमाटर की ये चटनी जो कि सभी जगह पर वायरल हो रही है और सच में इतनी टेस्टी बनती है ना कि आपका पेट भर जाएगा, मन नहीं भरेगा। एक से दो रोटी ज़्यादा ही खा जाओगे आप इसके साथ। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तवा या फिर कोई भी पैन ले लेंगे, उसके ऊपर ऑयल डालेंगे। मैंने ये सरसों का तेल लिया है चटनी बनाने के लिए। अब ये लाल लाल टमाटर आ रहे हैं, लाल वाले टमाटर लेंगे जिससे कि चटनी देखने में भी अच्छी लगती है। और इसको इस तरह से दो पीसेस में कट कर लेंगे और टमाटरों को इस तरह से उल्टा करके हम तवे के ऊपर रखेंगे। हमें इन टमाटरों को भूनना है मीडियम फ्लेम पर। मैं टोटल पाँच टमाटर से ये चटनी बना रही हूँ और इस चटनी को आप लगभग तीन से चार दिन तक फ्रिज में रखकर स्टोर भी करके रख सकते हैं। और थोड़ा सा नमक डाल देंगे भूनते टाइम ही, जिससे कि टमाटर जो हैं वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँगे और टेस्ट भी अच्छा आएगा इससे। ढककर इन्हें हम पकने देंगे पहले। बीच बीच में आप चेक भी करते रहेंगे टमाटर भुने हैं या नहीं, तो इस तरह से उठाकर आप चेक करें। देख सकते हैं आप टमाटर अच्छे से भुन गया है। तो मैं इसी तरह से सभी टमाटरों को पलट कर दूसरी साइड से भी भून लूँगी। टमाटर जब दोनों साइड से बहुत ही अच्छे से भुन जाएँगे तब हम इन्हें निकाल लेंगे अलग एक बोल में। और जब ये ठंडे हो जाएं तब आप इस तरह से इन्हें छील लेंगे। भूनने के बाद जो स्किन है वो बहुत ही ईजिली हट जाती है टमाटर की, क्योंकि टमाटर सॉफ्ट हो जाते हैं। मैं तो अभी ये गरम-गरम टमाटर ही छील रही हूँ क्योंकि मुझे इंतज़ार नहीं हो रहा है, मुझे चाहिए चटनी झटपट से मैं बनाकर तैयार कर लूँ। सभी टमाटर मैंने छील लिए हैं। अब इनके लिए बहुत ही अच्छा सा तड़का तैयार करेंगे लहसुन वाला, जिससे कि स्वाद दो गुना बढ़ जाएगा। तो तेल मैंने गरम कर लिया है, इसमें डाल देंगे लहसुन की कलियाँ और इन्हें हम भून लेंगे जब तक कि इनका कलर अच्छा गोल्डन ना हो जाए। और जैसे ही लहसुन भुन जाएगा इसे डाल देंगे हम टमाटरों के ऊपर। अब इन दोनों को हमें बहुत ही अच्छे से मैश कर लेना है। तो आप या तो पोटैटो मैशर ले लें या फिर चम्मच से मैश मैश कर लें, या फिर आप हाथ से भी इन इन्हें इस तरह से दबाते हुए मैश कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस तरह से चटनी का। आप इसे मिक्सी जार में ना पीसें, इसी तरह से मैश करते हुए बनाएं चटनी को। लहसुन भी सॉफ्ट हो गया है भुनने के बाद, तो आप देख सकते हैं बहुत ही ईजिली मैं इसे दबा दे रही हूँ। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही थी तो मैंने ट्राई की और मुझे इतनी पसंद आई कि मुझे लगा आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए। जिसने ट्राई नहीं की है वो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना इस रेसिपी को। चटनी को बिल्कुल मैंने मोटा-मोटा मैश किया है, इस तरह का ही आप रखें इसे। अब इसमें मैं डाल दूंगी एक छोटा प्याज बारीक कट करके, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, जैसा तीखा आपको पसंद है उसके अकॉर्डिंग डालें। नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग।
साथ में थोड़ा सा काला नमक भी डालूँगी मैं, इससे टेस्ट अच्छा आता है। लाल मिर्च पाउडर तीन चौथाई छोटी चम्मच। और इसे खट्टा टेस्ट देने के लिए डाल देंगे आधा नींबू का जूस। नींबू का रस आप ज़रूर डालें इस चटनी में, इसी से आपकी चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आने वाला है। बहुत ही टेस्टी चटनी बनती है। काफ़ी टाइम से ये चटनी ना टमाटर वाली बहुत वायरल हो रही थी, लहसुन का तड़का लगा के, जो कि मैंने ट्राई की और सच में इतनी पसंद आई मुझे और मेरे घर पर सभी को। तो मुझे लगा आपके साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए, आप भी ज़रूर एक बार ट्राई करके देखना, आपका पेट भर जाएगा पर मन नहीं भरेगा इस चटनी के साथ। तो जब भी खाने में स्वाद ना आए या फिर समझ ना आए कि खाने में क्या बनाए, तो एक बार ये चटनी ज़रूर ट्राई करके देखना और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि कैसी लगी है आपको ये रेसिपी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।